जय हिंद। देखिए, एक तरफ crypto market है और एक तरफ स्टॉक मार्केट, और दोनों ही मार्केट में भी एकदम कोहराम मचा हुआ है। कल मार्केट के खुलते ही सप्ताह का पहला दिन था, दोनों मार्केट एकदम से धराशायी हो गए। ऐसे में निवेशक परेशान है कि उन्हें क्या करना चाहिए, उनका जो इन्वेस्टमेंट है उसका आगे क्या होने वाला है। तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। इसमें मैं सभी उन प्रमुख बातों के बिंदुओं को बताऊंगा क्रमवार, जो आपके लिए जानना आवश्यक है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा। आइए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, जो हमारा crypto market है, हम लोग जानते हैं कि बहुत ज़्यादा वोलेटाइल है, अर्थात थोड़े ही समय में इसका प्राइस आसमान में चला जाता है और बहुत कम समय में ही इसका प्राइस पुनः वापस धरातल पर आ जाता है। इसके मुकाबले जो हमारा स्टॉक मार्केट है थोड़ा सा स्टेबल है, इसमें भी प्राइस ऊपर और नीचे जाता है, लेकिन crypto market के इतना ये हाईली वोलेटाइल नहीं है, बहुत ज़्यादा ऊपर बहुत ज़्यादा नीचे बहुत कम समय में ऐसा नहीं होता है। इसके अलावा देखेंगे आप crypto market में चौबीस गुना सात ट्रेडिंग होता है, ये अच्छी बात है। Crypto बाजार में आप जब भी किसी को खरीदना चाहें किसी भी टाइम खरीद सकते हैं, बेच सकते हैं। लेकिन Share Market में ऐसा नहीं होता है। Share Market में कुछ टाइम है, भारत में टाइम सुबह सवा नौ से दोपहर साढ़े तीन के बीच है, इसी के अंदर आप किसी कंपनी के शेयर को खरीद और बेच सकते हैं। Crypto market में कोई इंडेक्स नहीं है, जबकि Share Market में इंडेक्स होता है। जैसे हमारे यहाँ निफ्टी है, सेंसेक्स है, निफ्टी बैंक है, तमाम ऐसे इंडेक्सेज हैं जिससे पता चलता है कि आज मार्केट कितना ऊपर चढ़ा और कितना डाउन हुआ। इसके अलावा crypto market में कोई रेगुलेटरी एजेंसी नहीं है, जबकि Share Market में हमारे यहाँ सेबी है। यह सभी कंपनियों पर पैनी नज़र बना के रखता है कि कहीं कोई कंपनी फ्रॉडगिरी तो नहीं कर रही है, कहीं यह निवेशकों के पैसा को डुबो तो नहीं देगी या कोई कंपनी भाग तो नहीं जाएगी। इन सभी चीज़ों के लिए हमारे यहाँ सेबी जिम्मेदार होता है। अब समझिए, जो कल का मार्केट धाराशायी हुआ है या crypto market जो बहुत दिनों से लगता है नीचे की तरफ जा रहा है, उसमें दुनिया की सबसे पॉपुलर crypto कॉइन बिटकॉइन का हाल एकदम बेहाल हो गया है। अभी बिटकॉइन पच्चीस लाख ग्यारह हज़ार में मिल रहा है, इथेरियम का भी वही हाल है, चार लाख इथेरियम एक लाख अड़सठ हज़ार में मिल रहा है। जबकि आप देखेंगे पिछले साल नवंबर में, यानी कि नवंबर दो हज़ार इक्कीस में बीटीसी यानी कि बिटकॉइन अपने ऑल टाइम हाई को जब टच किया था तब यह अड़सठ हज़ार नौ सौ नब्बे डॉलर के आसपास पहुंच गया था। तब भारत में इसका प्राइस पचास लाख से अधिक था और तीन माह में बिटकॉइन 45% टूटकर पच्चीस लाख ग्यारह हज़ार का हो चुका है। देखिए कितना ज़्यादा डाउनफॉल हुआ है crypto market में। तो हम लोग समझने का प्रयास करते हैं कि आखिर किस कारण से crypto बाजार इतना ज़्यादा डाउन जा रहा है, आखिर ऐसा क्या कारण है कि पूरे crypto कॉइन का प्राइस एकदम नीचे की तरफ जा रहा है और ऊपर उठने का नाम नहीं ले रहा है। आइए समझते हैं। देखिए, इसके पीछे दो मेन कारण है। जो सबसे जो सबसे पहला मेन कारण है वो है फेडरल रिजर्व। अब फेडरल रिजर्व जैसे हमारे यहाँ आरबीआई है, भारत का सेंट्रल बैंक है, उसी तरह यह अमेरिका का सेंट्रल बैंक है। इसने अपने देश में राहत पैकेज देने का जो वादा किया था उसको वापस लेने का घोषणा किया है। तो इससे कहीं ना कहीं पूरे crypto market में एक नेगेटिव इम्पैक्ट फैला है, क्योंकि अमेरिका बहुत बड़ा देश है और वहाँ का जो रिजर्व बैंक है पूरे ग्लोबली मार्केट पर अपना प्रभाव डालता है। दूसरा है रसिया सेंट्रल बैंक। रूस के सेंट्रल बैंक ने अपने देश में crypto माइनिंग पर रोक लगा दी है। बाकायदा यहाँ की सरकार अपने देश के संसद भवन में एक विधेयक लेकर आई है, जिसमें वहाँ की सरकार ने कहा है कि crypto माइनिंग को पूर्णतः बंद कराना है। और इसके अलावा यहाँ की सरकार का यह भी कहना है कि crypto को बढ़ावा देने से उसके देश में जो वित्तीय स्थिरता है उसको अस्थिरता मिल रही है।
आतंकवाद को बढ़ावा मिल रहा है, गलत फंडिंग हो रहा है। तो मेरे भाई, अगर आतंकवाद को बढ़ावा मिल रहा है तो इसके लिए और भी कोई उपाय किया जा सकता था। ये कोई मतलब थोड़ा है कि पूरे crypto को माइनिंग को ही आप अपने देश में बंद करा देंगे। रूस और अमेरिका काफ़ी बड़े देश हैं, ताकतवर देश भी हैं, ये जो भी करते हैं उससे पूरे ग्लोबली मार्केट पर इम्पैक्ट पड़ता है। तो इस सिर्फ इन दो देशों के गलत डिसीजन की वजह से देखिए पूरे ग्लोबल मार्केट पर क्या इम्पैक्ट पड़ा है, आप थोड़ा समझिए। आठ पॉइंट दो दो परसेंट टूट कर पूरा जो crypto market है, ग्लोबली crypto market एक पॉइंट पाँच तीन ट्रिलियन डॉलर का रह चुका है, जबकि सिर्फ एक सप्ताह पहले तक पूरे crypto market का जो वैल्यूएशन था दो ट्रिलियन डॉलर से भी ऊपर का था। लेकिन सिर्फ इन दो देशों की बकचोदी के चलते अभी crypto market टूटकर सिर्फ एक पॉइंट पाँच ट्रिलियन डॉलर का रह चुका है। खैर, अब हम लोग समझते हैं इसका कंक्लूजन, अभी आगे क्या हो सकता है, हमें क्या करना चाहिए। देखिए, अगर आपके पास किसी Cryptocurrency में इन्वेस्टमेंट आप किए हुए हैं तो थोड़े दिन होल्ड कीजिए, क्योंकि मेरा यह सिद्धांत है, मैं यह मानता हूं कि मेरे पास कोई भी कॉइन है या किसी भी कंपनी का शेयर है तो मैं उसे तब तक नहीं बेचता हूं जब तक मुझे बेनिफिट नहीं हो जाए। मैं किसी भी कंपनी के शेयर या किसी भी crypto कॉइन को निगेटिव में, घाटा में नहीं बेचता हूं, चाहे वो कॉइन डूब जाए, बर्बाद हो जाए, मुझे मंजूर है, लेकिन मैं उसको घाटा में नहीं बेचूंगा। लेकिन आप क्या करने वाले हैं टोटली आप पर डिपेंड करता है, आपको जो ठीक लगे आप कीजिएगा। मेरा जो निष्कर्ष है, मैंने बताया कि मैं घाटा में नहीं बेचता हूँ। आज मार्केट डाउन जा रहा है, लेकिन ऐसा थोड़े कि ज़िंदगी भर मार्केट नीचे ही रहेगा, कभी ना कभी तो ऊपर उठेगा। जब ऊपर उठेगा, जब हमें बेनिफिट होगा, तब बेच कर निकल जाएंगे, क्योंकि हम मार्केट में कमाने आए हैं, ना कि पैसा डुबोने आए हैं। अगला है, जो नए लोग इसमें एंट्री करना चाहते हैं, एकदम फ्रेश लोग, ये आप किसी भी crypto कॉइन को बाई करना चाहते हैं, उनके लिए मेरा सुझाव है कि अभी कुछ दिन आप थोड़ा और वेट कर लीजिए। मार्केट अभी नीचे जा रहा है, उम्मीद है कि और थोड़ा डाउन जाएगा, तो अगर कोई कॉइन आपको बहुत कम प्राइस में मिल जाएगा तो अच्छी बात है, तब आप उसमें इन्वेस्टमेंट कर लीजिएगा। तो I hope मैं जो बताना चाह रहा था आपको समझ में आया होगा। फिर भी अगर आपके मन में कोई सवाल है या आप कुछ नया जानना चाहते हैं तो उस कमेंट करके ज़रूर पूछिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए बस इतना ही, शुक्रिया।